नमस्कार, मैं हूं शुभे और आप देख रहे हैं News4Nation. देश भर के चार राज्यों और एक केंद्र शासित प्रदेश में चुनावी बिगुल फूका जा चुका है, यानी कि चुनाव के तारीखों की घोषणा की जा चुकी है। अब इसको लेकर तमाम पार्टियों की तरफ से आगे की रणनीतियां बनाई जा रही है और हर वो संभव प्रयास किए जा रहे हैं कि किसी भी तरीके से वहां की जनता को अपनी ओर आकर्षित करना है। लेकिन इन सब के बीच जो सबसे ज्यादा लोगों की निगाहें टिकी है वो बंगाल चुनाव पर है। वो इसलिए क्योंकि बीजेपी इसको लेकर मेगा प्लान बना रही है और इस बार कांटे की टक्कर Mamata Banerjee और साथ ही साथ बीजेपी में देखने को मिलेगी। तृणमूल कांग्रेस और भाजपा इस बार बिल्कुल चुनावी मैदान में तैयारी के साथ उतर रहे हैं। एक तरफ जहां पीएम मोदी और अमित शाह बंगाल में 20-20 चुनावी जनसभाओं को संबोधित करेंगे, रैलियां करेंगे, तो वहीं दूसरी ओर Mamata Banerjee के साथ bihar के राजनीतिक दल और नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav मंच साझा करेंगे और उनके चुनावी सभा में उनका साथ देंगे और उनकी तरफ से पूरी कोशिश की जाएगी तो जो बहत्तर लाख वोटर्स हिंदी भाषी हैं उन्हें अपनी ओर आकर्षित करने की कोशिश Mamata Banerjee और Tejashwi Yadav करेंगे। तो वहीं बीजेपी दो सौ चौरानवे विधानसभा सीटों में अपनी सीटों को पूरी तरीके से जीतने के लिए हर संभव प्रयास पीएम मोदी और अमित शाह की तरफ से किए जाएंगे। इन सब के बीच पीएम मोदी और साथ ही साथ तृणमूल कांग्रेस आगे की रणनीति किस तरीके से बना रहे हैं, पूरी खबर आपको विस्तार से देते हैं। पश्चिम बंगाल समेत पांच राज्यों में होने वाले विधानसभा चुनाव के लिए भारतीय जनता पार्टी ने कमर कस ली है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पश्चिम बंगाल और असम के स्थानीय नेताओं से मांग मान ली है। इसके बाद पीएम मोदी पश्चिम बंगाल में बीस और असम में छह रैलियों को संबोधित करेंगे। पश्चिम बंगाल और असम विधानसभा चुनाव के लिए भारतीय जनता पार्टी ने खास योजना बनाई है और ऐसी प्लानिंग की गई है ताकि पीएम नरेंद्र मोदी की रैलियों से पश्चिम बंगाल के सभी तेईस और असम के तैंतीस जिलों को कवर किया जा सके। सूत्रों के हवाले से बताया जा रहा है कि सभी चुनावी राज्यों में पीएम मोदी की रैलियों की मांग काफी ज्यादा है, लेकिन बीजेपी पश्चिम बंगाल और असम पर ज्यादा ध्यान केंद्रित कर रही है। भारतीय जनता पार्टी रैलियों की मांग को पूरा करने और स्थानीय भाजपा इकाई की उम्मीदों पर खड़ा उतरने के लिए तैयारी कर रही है। बीजेपी के राष्ट्रीय महासचिव कैलाश विजयवर्गीय, राष्ट्रीय उपाध्यक्ष मुकुल रॉय, महासचिव संजय सिंह और राज्यसभा सांसद स्वप्न दास गुप्ता समेत बीजेपी के पदाधिकारी कोलकाता के ब्रिगेड परेड ग्राउंड में होने वाली रैलियों की तैयारी में लगे हैं। पीएम मोदी यहां सात मार्च को जनसभा को संबोधित करेंगे। चुनाव आयोग द्वारा चुनाव की तारीखों की घोषणा के बाद पश्चिम बंगाल में पीएम मोदी की ये पहली रैली होगी। भाजपा की पश्चिम बंगाल इकाई की मुख्य समिति केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह और पार्टी प्रमुख जेपी नड्डा की मौजूदगी में दिल्ली स्थित पार्टी मुख्यालय में एक बैठक आयोजित करी जाएगी। इस बैठक में चुनाव रणनीति पर चर्चा करने के साथ ही पश्चिम बंगाल के आगामी चुनाव के लिए उम्मीदवारों पर भी चर्चा होगी। आपको बता दें कि पश्चिम बंगाल में आठ चरणों में वोटिंग की जाएगी और साथ ही साथ दो विधानसभा सीटों के लिए आठ चरणों में वोटिंग तो होगी ही और राज्य में 27 मार्च, 1 अप्रैल, 6 अप्रैल, 10 अप्रैल, 17 अप्रैल, 22 अप्रैल, 26 अप्रैल और 29 अप्रैल को मतदान होंगे, जबकि चुनाव के परिणामों की घोषणा 2 मई को की जाएगी। असम की 126 सीटों पर तीन चरण में मतदान चुनाव आयोग के मुताबिक और असम की 126 सीटों के लिए तीन चरणों में मतदान होंगे। राज्य में 27 मार्च, 1 अप्रैल, 6 अप्रैल को वोटिंग होगी, जबकि 2 मई को चुनाव के नतीजे घोषित किए जाएंगे। असम में पहले चरण में सैंतालीस वोटों पर वोट डाले जाएंगे। इसके बाद दूसरे चरण में उनचालीस और तीसरे चरण में चालीस सीटों पर मतदान किए जाएंगे। तो एक तरफ जहां पीएम मोदी और अमित शाह पूरी तरीके से इस तैयारी में हैं कि बंगाल के चुनावी अखाड़े में उतरकर फतह करनी है, जीत हासिल करनी है और इसके लिए अलग-अलग तरह से तैयारियां की जा रही है। जनसभाओं को संबोधित करने की हर वो कोशिश की जा रही है कि किसी भी तरीके से जनता को अपनी ओर आकर्षित करना है। आपको बता दें कि चुनाव तो देश भर के चार राज्यों और एक केंद्र शासित प्रदेश में है, लेकिन अभी सबकी निगाहें बंगाल और असम चुनाव पर ज्यादा टिकी हुई है। वो इसलिए क्योंकि बीजेपी के तरफ से पीएम मोदी की डिमांड ज्यादा है और ऐसे में चुनावी तारीखों के ऐलान के बाद पहली जनसभा सात मार्च को पीएम मोदी संबोधित करेंगे। वहीं अगर इधर तृणमूल कांग्रेस की बात की जाए तो ममता दीदी Tejashwi Yadav के साथ होंगी और जनसभाओं को संबोधित उनकी तरफ से किया जाएगा। आपको बता दें कि इससे पहले राजद की ओर से इस बात की खबर सामने आई थी कि वो छह सीटों पर अपने प्रत्याशी को उतारेंगे। हालांकि इसको लेकर सहमति फिलहाल तो नहीं बनी है, लेकिन इतना तय हो गया है कि अब बंगाल में बिना शर्त ममता दीदी को Tejashwi Yadav समर्थन देंगे। अब देखना ये होगा कि पलड़ा किसका भारी होता है, ममता दीदी और तेजस्वी का साथ आगे बढ़ता है या पीएम मोदी का चेहरा। फिलहाल के लिए इतना ही। ऐसे ही अपडेट्स के लिए आप हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए News4Nation. नमस्कार।